हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, जैसे कि आप अगर इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट, रिसर्च रिपोर्ट, डेटा मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखे थे एंड वो अभी हम लोग को धीमे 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 उसी डायरेक्शन में जाते हुए देखने को मिल रहे हैं, मतलब बिल्कुल सच होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो बात किससे रिलेटेड है एंड कौन से कंपनीज को इसका फ़ायदा हो सकता है, कौन से शेयर के ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो, ये सारी बातें मैं आप लोगों को यहाँ पे इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, बात है यहाँ पे रशिया वर्सेस UKRAIN वॉर से रिलेटेड। एंड आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सभी सैंक्शंस यहाँ पे चल जाएंगे, बट रशिया के ऊपर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो एक ऐसा सैंक्शन है या फिर आप बोल सकते हो जहाँ पे मतलब लिटरली रशिया अभी बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में देखने को मिल रही है एंड वो है दोस्तों यहाँ पे फार्मा बिजनेस। यस, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, बीच में मैंने इससे रिलेटेड रिपोर्ट भी कवर किया था कि कैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ वहाँ पे रशिया में से अपना फार्मा का बिजनेस से एग्जिट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। कुछ कंपनी ने एग्जिट किया, कुछ अभी भी है, बट यहाँ पे इसके चलते क्या हो गया, यस अभी यहाँ पे अगर बिजनेस अगर एग्जिट करेंगे फार्मा से रिलेटेड, एंड फार्मा का तो डिमांड हमेशा अच्छा खासा हायर लेवल पे ही देखने को मिल जाता है, राइट, क्योंकि दवाई से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लोग कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, दवाई अगर तुम्हें चाहिए तो चाहिए ही। सो डेफिनेटली दोस्तों अभी रशिया में हम लोग को दवाई से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा शॉर्टेजेस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड ये होना ही था, जैसे कि आप लोगों को पता है कि इतने सारे कंपनीज थे वहाँ पे, वो अभी धीमे धीमे करके पीछे यहाँ पे हट रहे थे, तो शॉर्टेजेस तो होंगे ही एंड डिमांड तो हमेशा पीक लेवल पे रहता है फार्मा का, तो अभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को यहाँ पे मिला है। कुछ इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को बातें भी दिखाना चाहूँगा। एंड एक और प्रॉब्लम देखने को मिली थी जिससे रिलेटेड 19 अप्रैल से रिलेटेड भी ये डेटा हम लोगों ने देखने को यहाँ पे मिला था। अभी प्रॉब्लम क्या हुआ था कि यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है कि ड्रग का तो शॉर्टेजेस देखने को यहाँ पे मिल रहा था, प्लस अगर आप लोगों को बाहर से अगर ड्रग खरीदना है तो इसके लिए पेमेंट करना पड़ेगा एंड पेमेंट से रिलेटेड भी बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस रशियन बैंक्स के ऊपर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले थे, राइट। इंटरनेशनल बैंकिंग सिस्टम के हिसाब से मैं आप लोगों को बात यहाँ पे कर रहा हूँ। सो अल्टीमेटली ये पेमेंट ही नहीं कर पा रहे थे कि अगर उनको यहाँ पे फार्मा से रिलेटेड अगर कोई दवाई खरीदनी है सो पेमेंट तो करना चाहिए, तो वही पॉसिबल हो नहीं रहा था। तो बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ है उन्होंने रशिया को यहाँ पे फार्मा से रिलेटेड सप्लाई भी नहीं किया कि पैसा है चलो पे करके ले लेते हैं, तो वो भी नहीं हो रहा है। तो इसके चलते दोस्तों यहाँ पे शॉर्टेजेस होना ही था। अप्रैल में भी इससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने यहाँ पे बनाया था। अभी कौन सा चल रहा है, अप्रॉक्सीमेटली जुलाई ही पकड़ लेते, जून तो खत्म होने आ गया, राइट। सो मतलब आप देख सकते हैं अप्रैल मई जून, मतलब लगभग 2.5 से 3 महीने के बाद अभी हम लोग को ये धीमे धीमे करके इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है कि रशिया में शॉर्टेजेस हो रहा है, किससे रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड। और दोस्तों इसके चलते अगर हम लोग बात करें तो बहुत बड़े स्टेटमेंट आ रहे हैं, जैसे कि रशिया का हेल्थ रेगुलेटर की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने बताया कि मेडिसिन की शॉर्टेजेस देखने को मिल रहे हैं एंड आगे भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है एंड सप्लाई बहुत ही यहाँ पे कम हो चुका है। सो अभी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, क्योंकि देखा गया तो दो ही चीज़ रहती है कि यहाँ पे मतलब आप बाहर से चीज़ें खरीदो जो कि अभी पेमेंट के लिए वो पॉसिबल नहीं हो रहा है, या फिर किसी और से यहाँ पे मदद ले लो। एंड दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, Russia seek Indian drug imports as a pharmacies run short of a medicine amid the Ukraine war sanctions. So अभी रशिया इंडिया के पास ही यहाँ पे मतलब मदद के लिए यहाँ पे आंख लगा कर बैठा हुआ है कि इंडिया से ही कुछ मदद आ सकती है। एंड ये होना ही था क्योंकि अगर देखा गया तो फार्मा से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, इंडिया बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है IT and pharma में दुनिया भर में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें। एंड इससे रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे रशिया ने एक बार वार्निंग भी दिया था, पुरानी न्यूज़ है, आप देख सकते हैं 18 मार्च, क्योंकि जब वॉर स्टार्ट हुआ था सो बहुत सारे यूके की अगर हम लोग बात करें, यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, अमेरिका की बात करें, जो बड़े बड़े फार्मा कंपनीज हैं उन्होंने रशिया छोड़ना स्टार्ट किया था। तो तभी मॉस्को मतलब रशिया ने ही ये ऑफिशियली बोल दिया था ऑफिशियली कि भूलना मत कि हमारे साथ इंडिया खड़ा है एंड इंडिया यहाँ पे रिप्लेस कर सकता है वेस्टर्न कंट्रीज़ को अगर हम लोग यहाँ पे रशिया का फार्मास्यूटिकल मार्केट्स की बात करें तो। एंड उन्होंने ये भी कहा था कि जब कोविड आया था तो जो मतलब बोलते हैं ना गरीब कंट्रीज़ रहती है तो उनके लिए भी वैक्सीनेशन इंडिया ने ही प्रोवाइड किया था। सो ये मत सोचना कि हमारे ऊपर प्रेशर आएगा करके, क्योंकि इंडिया का मार्केट हमारे साथ यहाँ पे खड़ा है एंड इंडिया का फार्मा का बिजनेस एक्चुअल में बहुत बड़ा है। सो डेफिनेटली दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि धीमे धीमे करके रशिया इनडायरेक्टली इंडिया से ही फार्मा से रिलेटेड मदद मांगने की कोशिश कर रहा है। एंड ये दोस्तों रशिया का मार्केट फार्मा से रिलेटेड बहुत बड़ा मार्केट है। बट देखिए यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि इसके चलते इंडिया के ऊपर प्रेशर भी क्रिएट करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। सो यही देखने वाली बात रहेगी क्या इंडिया इसमें दबाव में आता है या नहीं आता है। बट रशिया ने इनडायरेक्टली इंडिया से ही यहाँ पे हेल्प यहाँ पे मांगी है। सो दोस्तों इंडिया से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो कुछ ऐसे स्टॉक्स है जो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा, फार्मा बिजनेसेस से रिलेटेड है, तो आप चाहो तो उनको स्टडी कर सकते हो। देखिए जोश में आके अननेसेसरली डायरेक्टली बाइंग करने के लिए जंप नहीं करना है। बहुत सारे लोग ऐसे बस स्टॉक का नाम देख के बाई करते हैं, ना उनको मैनेजमेंट का नाम पता होता है, ना कंपनी के डायरेक्टर का नाम पता होता है, ना सीईओ का नाम पता होता है, ना किसी का भी, बस देख लेते हैं वीडियो और जंप कर लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा मतलब बोलते हैं ना, मतलब इसके चलते आप स्टॉक मार्केट में लंबी पारी नहीं खेल सकते। आपको प्रॉपरली उन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। 10 कंपनियां पढ़ने से अच्छा आप एक कंपनी को बहुत डिटेल में पढ़ो, पूरा मतलब बोलते हैं ना पोस्टमार्टम ही कर दो उस कंपनी का कि एग्जैक्टली है क्या उसमें, तब जाके आप मार्केट में आगे बढ़ पाओगे अगर आपको सीरियसली आगे बढ़ना है तो। वरना तो ऐसे दिन में अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारी भीड़ आती जाती रहती है। तो चलिए अभी कौन कौन से ऐसे कंपनीज है दोस्तों जो वाकई में यहाँ पे इस न्यूज़ का फ़ायदा भी उठा सकते हैं, वो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं, तो जेबी Chemical and pharmaceuticals. Yes, इस कंपनी के ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। आपको याद भी होगा बीच में मैंने इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो भी बनाया था। एंड इसके पीछे का रीज़न है इनकी सब्सिडरीज। फार्मा से रिलेटेड दो सब्सिडरीज है, एक है साउथ अफ्रीका में एंड दूसरा सब्सिडरी है यहाँ पे रशिया में। सो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं दोस्तों रशिया में सब्सिडरी है, इंडियन बेस्ड कंपनी है, तो यहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं कि आगे आने वाले समय में ये कंपनियाँ डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे कर सकती है। वैसे देखा गया तो कंपनी खराब नहीं है, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी आप लोग देख सकते हैं। इसमें नेगेटिव पॉइंट क्या है? येस, ये एक मिड कैप कंपनी है। मिड कैप है मतलब वॉलेटिलिटी भयंकर रहेगी, तो ये बात आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ज़रूर आप चाहो तो क्या कर सकते हो, इस कंपनी को डिटेल में स्टडी करना दोस्तों, हल्के में लेके नहीं करना है कि बस ऐसा ही करके, राइट। बट कंपनी अच्छी है, वाकई में फंडामेंटली स्ट्रांग है, ऐसी वैसी कंपनी नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो रशिया में ही रहकर फार्मा का बिजनेस करने वाली कंपनी सन फार्मा, इसके ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो, राइट। सन फार्मा भी देखा गया तो इतना खराब स्टॉक नहीं है, बट यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये वाला जो पीरियड है उनके लिए 2015 की अगर हम लोग बात करें तब से कंपनी ने इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया था, तब से हम लोग को वो वीकनेस देखने को मिली थी। बट ओवरऑल अभी रिकवरी चल रही है। एंड अगर रशिया में शॉर्टेजेस क्रिएट हो जाते हैं एंड यहाँ पे जब भी कंपनी के नंबर सामने आएंगे तब जरूर देख लेना कि रशिया से इनका बिजनेस कैसा चल रहा है। बहुत अच्छा खासा बिजनेस रशिया से सन फार्मा का देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ज़रूर सन फार्मा आप लोगों के रडार के ऊपर रहना चाहिए, कभी भी कोई भी खबर यहाँ पे आ सकती है। प्लस अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट कोई कंपनी तो दोस्तों वो है डॉक्टर रेड्डीज। डॉक्टर रेड्डीज में मतलब अगर मैं बात करूँ तो लगभग 8 से 10% दोस्तों डॉक्टर रेड्डीज का बिजनेस ही रशिया से आता है, इतना ज़्यादा फार्मा का बिजनेस वहाँ पे फैला हुआ है। सो ज़रूर डॉक्टर रेड्डीज को भी आप क्या कर सकते हो, फोकस में रख सकते हैं। एंड ये दोनों इंडेक्स वाले स्टॉक्स है। अभी इमोशनली होकर जंप नहीं करना, मैंने अगेन कहा कि रिटर्न्स तो यहीं पे मिस्टेक कर लेते हैं, राइट। आप लोगों ने चेक करना है कि कंपनी की कंसिस्टेंसी कैसे है, परफॉर्मेंस कैसा है, एंड उसके बाद आप लोगों ने डिसीजन यहाँ पे लेना है। मैं आप लोगों को सिर्फ इतना मदद कर सकता हूँ कि कौन से स्टॉक्स आप लोगों ने पढ़ने चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि ये कंपनियाँ रशिया से डायरेक्टली लिंक रखती है, राइट। आप चाहो तो इनके वेबसाइट के ऊपर जाओ, इनके नंबर्स पढ़ो, आप लोगों को रशिया से रिलेटेड इनके बिजनेस का अलोकेशन भी आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो ज़रूर डॉक्टर रेड्डीज इस कंपनी को भी आप क्या कर सकते हो, अपने रडार के ऊपर यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें दो ऐसे कंपनियाँ जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, एंड अगर इंडियन सरकार अगर फार्मा बिजनेस में इंडिया को बूस्ट करने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए अगर यहाँ पे ज़्यादा इंकरेजमेंट करती है तो कौन से कंपनीज के ऊपर फोकस रखना चाहिए वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। तो उसमें से एक कंपनी है एमी ऑर्गेनिक। जो रेगुलरली इस चैनल को देखते हैं उनको ज़रूर पता है इसके बाद मैं दूसरे कौन से कंपनी का नाम लेने वाला हूँ कि एमी ऑर्गेनिक दोस्तों डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकता है। बट ये मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये रिस्की नहीं है दोस्तों, ये अल्ट्रा रिस्की कंपनी है। मतलब आप समझ सकते हो कि कितना खतरा है इस कंपनी में। क्यों? क्योंकि ये जस्ट अभी अभी मार्केट में आया है एंड जहाँ से स्टार्ट किया है उसने आप देख सकते हैं 30% डाउन। क्यों? क्योंकि जस्ट अभी अभी आईपीओ के थ्रू ये मार्केट में आए। आप देख सकते हैं सितंबर 21, मतलब एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ है। सो ये इतना रिस्की है, बहुत ही लिमिटेड इन्फॉर्मेशन है एंड प्लस देखा गया तो एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी, केवल 3000 करोड़ का मार्केट कैप। सो ये रिस्क इसमें बहुत ज़्यादा है जैसे मैंने आप लोगों को बताया, बट कंपनी वाहियात नहीं है। कंपनी से रिलेटेड मैंने बहुत सारा डेटा पढ़ा है यहाँ पे, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है ये कंपनी। अगर इस कंपनी को थोड़ा बहुत मदद मिला तो ये कंपनी बहुत बड़ा अचीव, मतलब बोलते हैं ना, बहुत कुछ ऐसे कंपनीज रहते हैं बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, तो उसमें से ये एक कंपनी है। सो एमी ऑर्गेनिक ज़रूर आप क्या कर सकते हो, अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। देखिए दोस्तों, मैं एक इंसान हूँ, मैं गलत भी हो सकता हूँ, तो इसलिए आपने किसी को भी ब्लाइंडली कॉपी करना नहीं होता है। बट ये स्टॉक्स मैं आप लोगों को ज़रूर कहना चाहूँगा कि स्टडी कीजिए। Then yes, Tarsan product, ये भी कंपनी आप अपने रडार के ऊपर ज़रूर रख सकते हो। ये भी कंपनी आने वाले समय में अच्छा कर सकता है फार्मा से रिलेटेड। ये देखिए जब से शुरू हुआ है तब से लेके अभी तक टॉप लेवल से 13% डाउन है। सिमिलर इसकी भी कहानी सेम है, केवल 3 से 4 हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। एंड अगर देखा गया तो कंपनी कैसी है, एक स्मॉल कैप कंपनी है। सो ये 5 कंपनीज है, इनको रीड करना ऐसी बात नहीं कि और कंपनीज नहीं है, इनको आप चाहो तो यहाँ पे रीड कर सकते हो। अगर आपको और भी फार्मा से रिलेटेड कोई स्ट्रॉन्ग कंपनी चाहिए तो डिवीज लैब तो है ही, आप इसको भी बाय डिफॉल्ट यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। इसको तो मैंने बहुत बार रिपीट यहाँ पे किया है। सो ये कंपनीज को आप लोगों ने क्या करना है दोस्तों, इन न्यूज़ के चलते यहाँ पे आप लोगों ने रडार के ऊपर रखना है, इनको स्टडी करना है, तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को यहाँ पे ज़रूर मिलेगी। एंड जिस तरीके का माहौल यहाँ पे बना है दोस्तों, यहाँ पे अगर इंडिया ने रशिया को अपने ऊपर डिपेंडेंट कर लिया फार्मा से रिलेटेड, तो बहुत बड़ा यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जियोपॉलिटिकली भी जो बातें रहती है ना पॉलिटिक्स की, उसमें इंडिया एक बहुत बड़ा स्ट्रांग पोजीशन पे भी आ सकता है। सो देख लेते हैं इससे रिलेटेड क्या होता है, क्योंकि सभी कंट्रीज़ को पता है कि इंडिया को फार्मा, रशिया को फार्मा से रिलेटेड मदद करने वाला इंडिया ही है। तो इंडिया के ऊपर यहाँ पे अलग अलग वे से हम लोग को प्रेशर भी क्रिएट करने की कोशिश करेगा, अमेरिका भी करेगा, बाकी कंट्रीज़ भी करेंगे। G7 से रिलेटेड कल मैंने आप लोगों को वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पे ये भी चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। सो देख लेते हैं, शुरुआत तो हो चुकी है। जो हम लोग सोच रहे थे कि रशिया में बहुत ज़्यादा शॉर्टेजेस होने वाला है फार्मा से रिलेटेड, तो इसमें इंडिया ही उनका मदद कर सकता है। तो ये कुछ स्टॉक्स है जो कि आपके रडार के ऊपर स्टडी करने के लिए होने चाहिए। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।